पांचवी बार देश में स्वच्छता में नंबर वन का स्थान हासिल करने के लिए इंदौर नगर निगम एड़ी चोटी का जोर लगा रहा है। इस बार नगर निगम का ज्यादा जोर इस बात पर है कि स्वच्छता सर्वेक्षण 2021 के तहत सेवन स्टार रेटिंग में किसी भी तरह सेवन स्टार हासिल किया जाए, जब तक किसी भी शहर को नहीं मिला है। इसलिए शहर की दोनों नदियां कान्ह और सरस्वती को गंदगी, सीवरेज मुक्त और साफ किया जा रहा है। निगम ने इस कार्य के लिए बड़ी राशि खर्च की है। कृष्णपुरा सहित कुछ क्षेत्रों में धीरे-धीरे नदी का स्वरूप भी तब्दील होता दिखाई दे रहा है। लेकिन कल रिवर फ्रंट का अवलोकन करने के बाद जो सच्चाई सामने आई वह कतई उचित नहीं है। कृष्णपुरा पुल के पास जहां कुछ समय पूर्व करोड़ों रुपए की लागत से नदी के किनारों को आकर्षक पौधों द्वारा सुसज्जित किया गया था और हरियाली विकसित की गई थी, वहां यह हरियाली सूखती हुई नजर आई। लंबे समय से इन पेड़ पौधों को पानी नहीं दिया जा रहा है। यही नहीं, कई स्थानों पर यहां अभी भी ड्रेनेज का गंदा पानी नदी में मिलता हुआ दिखाई दिया। नदी के किनारों पर कई स्थानों पर कूड़ा कचरा भी फैला हुआ नजर आया। इसे देखकर यही कहा जा सकता है कि आगे आगे पाट और पीछे सपाट। हालांकि निगम के नदी सौंदर्यीकरण कार्य से शहरवासियों को काफी उम्मीदें हैं। शहर के लोगों का मानना है कि अगर निगम ने इन नदियों को स्वच्छ कर दिया तो इंदौर शहर की खूबसूरती में चार चांद लग जाएंगे।